हाई दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चानल किचन एक्स्प्लोरर में आज हम लोग देखेंगी नई रेसिपी वो है चोले कुल्चे की हम इस रेसिपी को बेजिक इंग्रीडियन्स से ही बनाएंगे और बहुत यमी लगता है काने में अब आपको मेरे रेसिपी पसंद आई तो फिर लाइक शेर जरूर करना और नए हो तो फिर सब्सक्राइब करना मत बूरना तो फिर जल से जल शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम लोग लेंगे एक बोल और इसमें डालेंगे मैदा एक कप फिर उसके अंदर जाएगे एक टी स्पून चीनी अब इसमें डालो बेकिंग सोड़ा वानी टी स्पून और बेकिंग पाउडर हाफ टी स्पून फिर उसके बाद हम डालेंगे दो टी स्पून बरके तेल नमक स्वात के अनुसार फिर डालो दो टेबल स्पून दही दही डालने के बाद हम सारे चीजों को अच्छे से मिलाएंगे फिर अच्छे से इसका एक डो बनाएंगे चाहिए तो पानी डालो मौत सारा मत डालो जितना चाहिए उतना ही डालो फिर एक medium soft dough बनाके उसको रख दो 2 गंटे तब तक हम चोले बनाएंगे तो यहां मैंने कडाई में एक टेबल स्पून तेल डाला है जब तेल अच्छे से गरम होगा हम लोग इसमें डालेंगे दो बड़े साइस के कटे हुए प्यास अब इसके अंदर जाएगा दो इंग चॉप जिंजर अब इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर दो और अब डालो इसमें ग्रीन चिली एक इसे फ्राई करना है जब तक कि वो गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए और अब हम डालेंगे दो चॉप के टॉमेटोस और अब इसे अच्छे से सोटे कर दो अब डाल दो उसके अंदर तोड़ा से नमक ताकि हमारे टमाटर जल से सॉफ्ट हो जाए मिक्स कर दो इसे अच्छे सी देखे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं अब हम इसमें डालेंगे तोड़े मसाले अब डालो लाल मिर्श का पाउडर वान टीस्पूल कोरियांडर पाउडर वान टीस्पूल और अब डालो चना मसाला पाउडर वान एंड़ाफ टीस्पूल इन सब मसालों को अच्छे से पकाओ मैंने यहाँ पे पानी नहीं डाला है अगर आपको लग रहा है कि आपके मसाले जड़ रहे तो आप तोड़े से पानी डाल सकते हो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम बॉइल चने डाले हैं मैंने उसे सोक करके 5 विजिल लेके अच्छे से बॉइल किया है और अब हम डखकन डालके उसे अच्छे से बॉइल आने तक चोड़ देते हैं बीच में एक बार चला के देखो देखे कितना चवबाल आ रहा है तो अब हम इसके उपर डालेंगे कसूरी मेती तो यहाँ हमारे चोले बन के तयार है तो अब हम कुल्चे बनाएंगे एक बार इस डोग को अच्छे से मिलाओ और अब हम इस डोग को तीन पोशिन्स में डिवाइड करतेंगे अगर आपको चाहिए तो आप चार में भी कर सकते हो अब हम एक गोला लेंगे तोड़ा समायदा स्प्रिंकल कर दो इसे हाँ से तोड़ा चप्टा कर दो और अब हम इसमें डालेंगे काले तिल दबाओ ताकि आचे से सेट हो जाए तो फिर हम इसको उल्टा रखके बेल देंगे ओवल शेप में आप इसे बेल दो ज्यादा तिक मत करना देखिए ऐसा तो अब हम इसमें तोड़ा सा पानी ब्रश कर देंगे उसको पलटना मत कौनसे साइड में हमने बेला है उसी साइड में हम डाल देंगे पानी फिर एक आयन तवा ले लो और उसके उपर डाल के इसे अच्छे से प्रेस कर दो एक मिन्ट हम इसे ऐसे पकाने तिले चोट देंगे देखे चोटे चोटे बबल्स दिख रहे हैं ना तो अब हम इसे उल्टा करके पकाएंगे उसे चारो तरफ गुमाओ ताकि वो सारे साइड में पक चाएं तो यहां हमारे कुल्चे रेडी हैं बहुत अच्छा और बहुत सॉफ्ट बनता है ये और अब इसके उपर ब्रश कर दो तोड़ा सा गी चाए तो आप बटर भी डाल सकते हो यहां हमारे चोले कुल्चे की रेडी है अगर आपको मेरी रेडी पसंद आई तो उसे लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना मत बूलिए और कमेंट करके मुझे बताए कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी तो फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर और बाबाई